दोस्तों समस्तिपूर के ग्रीन पार्क ने किया है सीतल ग्रीन सीटी की जमीन को हर अपने की कोशिस यहां तक की सरकारी पोल चोड़ी करने के बाद ग्रीन पार्क का गजब का कारनामा है हर ब्यक्ति का सपना घर हो अपना जिसको पूरी करने में आम जन्ता एरी चोटी एक कर देते हैं लेकिन जमीन एबं प्लॉट समंदित काम कर रही कंपनियां इसकी खिल ले उड़ा रही है जिसकी ताजा मामला समस्तिपूर जिले के मुश्रिक राड़ित हना अंदरगत गंगापूर में बन रहे स्रितल ग्रिन सिटी के साथ ग्रिन पार्ग नाम की कंपनी द्वारा किया गया जबरस्ती देखने को मिल लहा है आज बीचार होगा आज बीचार होगा तो उस दिन आपको करना चाहिए गलत बात बताईए ना ठीक है आज मिचुवल नापी नहीं है आज लात की बात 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 ब बताईए अब कर बात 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 बताईए ना थेक हाई अब आपको उजी डेट परावगा तो जगा किया थेका बना जमीन हर अपने की कोशिस यह पारदर्सित कर रही है कि सीतल ग्रीन सीटी की निर्देशक मुहम्मद यासीर इमाम ने मीडिया को बताया है कि उनकी प्लॉट की काम सीतल ग्रीन सीटी के बैनड़क की तहत समस्तिपूर के गंगापूर में हो रही है जिसमें कमपनी द्वारा साप शुत्रा जमीन लेकर आम जनता को सस्ती से सस्ती किम्मत पर मुहिया करा रही है इस बात को लेकर उनके परोस में ही बन रहे ग्रीन पार्क के द्वारा सीतल ग्रीन सीटी के प्रोजेक्ट पर अवैर बॉंडरी करन कर दिया गया है इसके बाद कमपनी के तमाम लोग ग्रीन पार्क से नापी की मिन्नते करने लगे लेकिन बात ना बनते दे एक सीदल ग्रीन सीटी के लोग अपने नापी करने प्लोट पर पहुँचे इस दोरान ग्रीन पार्क की द्वारा मुख द्वार को बंद कर दिया गिया इसके बाद ग्रीन पार्क करमचारी अबरतक से पेश आने लगे एवं माफी में अबरोड डाल रहे हैं जिससे माफी अधूरी रह गई है हलाकि मुश्रिक हरावी पुलीस के हस्तक छेप से किसी प्रकार के विवाद ना होते हुए मामला को निप्टारा के लिए आगी कानूरी प्रकीजा कीजा रही है जिसके बीच ग्रीन पार्क के प्रोजेक्ट के अंदर मीडिया कबरेश के दावरान भारी मातरा में बिजली विभाद के पूल पाये गए जिससे पूल देखने के बाद अनुमानित होता है यह सरकारी पूल है जिस पर एनवी पी टी सी यल का क्रमांग संख्या एबं लोगो भी लगा है सवाल यह है कि इतनी बरी संख्या में पूल ग्रीन पार्क की प्रोजेक्ट में क्या कर रही है ब्यूरो रिपोर्ट समस्तिपूर मास इंडिया